Welcome friend, Yukti IAS के दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण के न्यूज एनालिसिस सेगमेंट में मैं Amar Arvind आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और बेहतर तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। आज के 18 अगस्त के न्यूज़ में राष्ट्रीय संस्करण में परीक्षा उपयोगी PT plus mains plus interview, क्योंकि यह सेगमेंट आप लोगों को पता है तीनों फॉर्मेट के आधार पर चलाया जा रहा है, न्यूज़ एनालिसिस किया जाता है। तो इस संदर्भ में आपके लिए कौन सा न्यूज़ इम्पोर्टेंट है तीनों फॉर्मेट के लिए। हालांकि पीटी ओरिएंट बहुत से आप लोग चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी, पर PT plus mains plus interview जो फॉर्मेट है उसके आधार पर कौन से न्यूज़ आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है उस पर चर्चा करेंगे। उससे पहले जो भी स्टूडेंट अभी हमसे जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। और जो हमारे पुराने मित्र हैं वो चैनल को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सकें। टेली इस सेगमेंट के अलावा युक्ति पर जो फॉर्मेट है वीडियो अपलोड किया जा रहा है उसमें आपको important Topic कराया जाता है। साथ ही साथ Top 10 सीरीज चला चलाया जा रहा है करंट अफेयर का। उसके अतिरिक्त आपको बीपीएससी स्पेशल सीरीज भी चल रहा है। साथ ही साथ Telegram पर क्विज रोज़ाना 3 शिफ्ट में चलाया जाता है, एक सुबह, एक सुबह, एक मॉर्निंग टाइम, एक गुड आफ्टरनून टाइम और एक इवनिंग टाइम में आपको चलाया जाता है सीरीज। तो आप लोग इससे जुड़ सकते हैं और जो भी जो भी क्विज में आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है उसको आप एक बार ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक दिए रहते हैं, आप लोग वहां जाके डायरेक्ट क्लिक कीजिए या किसी भी फॉर्मेट जाके युक्ति आप लोग टाइप कीजिएगा, आप डायरेक्ट हमें वहां पाइएगा। तो आप लोग जुड़िए। चलिए आज का न्यूज़ देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। न्यूज़ में बहुत सी बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी जो पूर्ववर्ती चीज़ें थी उसके संदर्भ में। हालांकि उसके बाद भी कुछ आप लोगों को न्यूज़ इसमें जाननी चाहिए जो परीक्षा उपयोगी होगी। तो इसके संदर्भ में देखते हैं क्या है। पहले ही इसमें 2-3 वीडियो बन चुका है दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस के संदर्भ में, कुछ टॉपिकों के संदर्भ में। जो भी अभी तक नहीं देखे वो जाके प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर सारे वीडियो अवेलेबल हैं, तो आप लोग देखिए, तभी जाके कोऑर्डिनेट कर पाइएगा सारे न्यूज़ को एक साथ। तो चलिए देखते हैं। पहला न्यूज़ आप लोग को हिंदू और सिख समुदाय के लोग शरण देगा भारत। भारत का स्पष्ट कहना है, यह भारत कुछ वर्षों से 2019 से ही ये बात कहा जा रहा है। जो हमारे आस पास आस पर आस पास के जो देश हैं वहाँ से हिंदू मुस्लिम जो हिंदू सिख शरणार्थी हैं, बौद्ध और जैन, उसको शरण देगा। तो अफगानिस्तान के मामले में स्पष्ट भारत ने कर दिया कि हिंदू सिख समुदाय को भारत शरण देगा। और भी जो हैं जो समुदाय है अफगान के, वो ई वीज़ा के तहत आ सकते हैं। इसके संदर्भ में कुछ बातें की गई है। तो ये देखते हैं न्यूज़, बहुत सी चीज़ें हैं आप लोग यहाँ देख सकते हैं, पर की पॉइंट के संदर्भ में आप लोगों को क्या देखना चाहिए। साथ ही यहाँ अफगानिस्तान में हालत हालात बिगड़ रहे हैं, तो इसकी कल भी मैंने चर्चा की थी क्या पूर्व के जो अफगानी शासक है, अफगान शासन रहा था, उसमें कैसी महिलाओं का उत्पीड़न किया गया था, नागरिक नागरिक जो सेवाएं थी उसको किस रूप से बाधित किया जाता है, शरिया लॉ को किस तरह से लागू किया जा सकता था, कट्टर इस्लामवाद कैसे हावी रहा था। तो इसके संदर्भ में पिछला वीडियो आप लोग जाके देखिए, वहाँ पर सारी चीज़ों को चर्चा कर दिया गया। एक ही चीज़ को चर्चा बार बार करना उचित नहीं लगता है, तो आप लोग पिछले पिछला वीडियो जाके देखिए, कोऑपरेट कीजिए। और इसके अतिरिक्त की पॉइंट के रूप रूप में आप लोगों को क्या जानना चाहिए इस मुद्दे पर, हिंदू और सिख समुदाय के लोगों को शरण देगा भारत, इसके संदर्भ में की पॉइंट आप लोगों को क्या जानना चाहिए ये देखिए। चलिए, और इसका मॉडल आंसर आप लोगों को पता है, मेंस पीटी आप लोगों को दिया जाता है, आप लोग उस पर अभ्यास कीजिए, निरंतर अभ्यास कीजिएगा तो बहुत बेहतर स्थिति में पाइएगा खुद को, ये आप लोग मान के चलिए। चलिए देखते हैं क्या है। तो गांधी जी का कथन के साथ मैं शुरू करूंगा। क्यों क्यों ये बहुत ज़रूरी हो जाता है अफगान मुद्दे पर गांधी जी का ये कथन। और अभी वर्तमान जो समसामयिक स्थिति है विश्व का, उस संदर्भ में क्यों महत्वपूर्ण है, तो उससे देखते हैं। गांधी जी ने कहा था क्या सरकार कोई भी हो, राष्ट्र सशक्त और सुदृढ़ बनाने के लिए दृढ़ संकल्प होना चाहिए। राष्ट्र के विभिन्न व्यक्तियों और व्यक्ति समूहों को का राय इस संदर्भ में एक होनी चाहिए। गांधी जी ने स्पष्ट कहा था कि राष्ट्र तभी जीवित रह सकता है जब राष्ट्र सुदृढ़ और सशक्त होगा, वो अपने आंतरिक और बाह्य रूप से मजबूत स्थिति में होगा और उसमें निवास करने वाले जितने व्यक्ति और व्यक्तियों का समूह है उस संदर्भ में एक होनी चाहिए। आपकी जाति संप्रदाय भले ही कोई हो, आपकी विचारधारा कैसी भी हो, किस विचारधारा के मानने वाले हों, वो कोई मायने नहीं रहता जब एक सशक्त राष्ट्र की संकल्पना की जाती है। अगर जो राष्ट्र सशक्त होगा वही जीवित रहेगा। इसका जीता जागता उदाहरण आपको अफगानिस्तान है। अगर अफगानिस्तान में राष्ट्रवाद की प्रवृत्ति अव्वल रहती तो अफगान जो तालिबान तालिबान का जो समूह है तो उस संदर्भ में नहीं देखने को मिलता, क्योंकि प्रारूप कोई भी रहा रह, रहे तालिबान का, तालिबान खुद को आज़ादी का प्रवर्तक मान रहा है, लेकिन कमोवेश लोकतांत्रिक मान्यताओं की हत्या जरूर की गई है। तो इस संदर्भ में आपको भारत के संदर्भ में, इस संदर्भ में जो अफगानिस्तान का जो मुद्दा उठा है उसके संदर्भ में भारतीय हित को देखते हुए आपको ये समझनी चाहिए कि राष्ट्र सुदृढ़ और सशक्त होनी चाहिए कि भारत के आस पड़ोस कितने कितने धुर विरोधी देश हैं वो आप लोग इससे अछूता नहीं है। तो सबसे पहले तो राष्ट्र सशक्त और सुदृढ़ होनी चाहिए, इसमें सभी का राय एक होनी चाहिए। तो उसके आगे अतिरिक्त कुछ बातें हैं सिख और हिंदू और सिख समुदाय के संदर्भ में। तो आपको हाल ही में याद होगा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 लागू किया गया, अधिनियम लागू किया गया था। तो क्या है उसके संदर्भ में कुछ प्रावधान आप लोग को पता होनी चाहिए कि भारत इस स्थिति, इस तरह के मामले में किस रूप से अपना कौन से नियम, किस नियम के तहत नागरिकों को आ, आश्रय देगा, इसके संदर्भ में देखते हैं। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन करता है। नागरिकता इस अधिनियम में कितने प्रकार का नागरिकता देने की प्रक्रिया है, तो पांच आप लोग देख लीजिएगा इस अधिनियम को, क्योंकि यहाँ से बार बार प्रश्न देखने को मिलेंगे। PT plus mains plus interview, और मेंस और इंटरव्यू में तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, हालिया जो भी इंटरव्यू मेंस होंगे। भारत यह भारत के विदेशी नागरिक ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया जो है ओसीआई, उसके भी कार्ड धारक पंजीकरण और उनके अधिकारों को नियंत्रित करता है। तो ये अधिनियम आपके लिए महत्वपूर्ण है। नोट, इसमें अवैध प्रवासियों के लिए भारतीय नागरिकता का प्राप्त करना प्रतिबंधित किया गया। तो अवैध नागरिक कौन होता है, इसके संबंध में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि जब शरणार्थी की बात होती है तो वहाँ पर अवैध परिवार, अवैध जो होते हैं प्रवासी, उसकी भी बात होती है, क्योंकि अवैध जो प्रवासी है इस शकल में भी देश में किसी राष्ट्र में एंट्री करते हैं, तो इसलिए यह मुद्दा दोनों एक दूसरे का परस्पर देखने को मिलता है। वैध यात्रा दस्तावेज जैसे वीज़ा और पासपोर्ट के बिना प्रवेश करता है उसे अवैध प्रवासी कहा जाता है। साथ ही वैध दस्तावेज के साथ देश में प्रवेश करता है लेकिन अनुमति समयावधि समाप्ति के बाद भी देश में रुका रहता है, उसे अवैध प्रवासी माना जाता है। पर शरणार्थी के संबंध में स्थितियां अस्पष्ट है होती है, वो कितने साल तक रहेगा ये कोई गारंटी नहीं है, उसके पास वैध दस्तावेज होगा नहीं इसके संदर्भ में, तो इसलिए यह आपको परस्पर एक दूसरे से देख के जोड़ के देखना होगा। नेक्स्ट देखते हैं अधिनियम में खास क्या था। तो अधिनियम में खास जो अमेंडमेंट किया गया था जो 2019 में, तो 31 दिसंबर 2014 या उससे पहले अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से आए भारत हिंदू, सिख, बौद्ध और जैनियों, पारसियों एवं इनसे संबंधित जो ईसाइयों से को अवैध प्रवासी नहीं माना जाएगा। तो कौन कौन? हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई को अवैध नहीं माना जाएगा। तो इस संदर्भ में बहुत सी ए के मामले में विरोध हुआ तो, तो आप समझ सकते हैं कि किस रूप से यह अधिनियम अब काम करेगा। तो विरोध प्रदर्शन अपने जगह पर है, राष्ट्र का सशक्तिकरण, राष्ट्र का एकीकरण अपनी एक अलग महत्ता रखती है। तो अब समझ सकते हैं इस एक्ट का वैल्यू किस रूप से सामने आएगा। तो इसके संदर्भ में बातें देखने को मिलेगी। और अगर आपसे कहीं पूछा भी जाए तो आप सशक्त होकर और सशक्त होकर निश्चय होकर यह बात कहिएगा कि सी ए ए भारत के राष्ट्रीय एकीकरण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगा। तो इसके संदर्भ में देखते हैं। नोट क्या है इसके संदर्भ में आप लोगों को जाननी चाहिए। विदेशी अधिनियम 1946, पासपोर्ट भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 में छूट प्रदान करता है 2019 का एक्ट, तो ये भी आप लोगों को जानना जरूरी है। नेक्स्ट है, दोनों एक्ट भारत में विदेशियों के प्रवेश, निकास और निवास नियंत्रित करने की शक्ति प्रदान करता है। तो क्या करता है? प्रवेश को, निकास को यानी बाहर निकालने का और निवास साथ में भारत में रहने की स्थिति को नियंत्रित करता है। सम, इसके अतिरिक्त अवैध प्रवासियों के लिए नागरिकता का यह प्रावधान संविधान के छठी अनुसूची में शामिल असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के आदिवासी क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा। तो किन राज्यों के आदिवासी क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा? तो ये सब पीटी ओरिएंट बातें हैं, तो आप लोगों को जाननी चाहिए। नेक्स्ट है, इन क्षेत्रों में कार्बी आंगलोंग असम, गोरा हिल्स मेघालय, चकमा जिला मिजोरम, त्रिपुरा के आदिवासी क्षेत्र जिला शामिल है। तो आप लोगों को ये सब फैक्ट पता होनी चाहिए। यह बंगाल ईस्टर्न फ्रंटियर रेगुलेशन 1873 के तहत इनर लाइन आने वाले क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा। तो ये एक्ट क्या था, इसके संदर्भ में भी आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। इनर लाइन परमिट क्या होता है, इसके संदर्भ में भी आप लोगों को जाननी चाहिए। वर्तमान में यह परमिट प्रणाली अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड पर लागू है। तो आई I L P किन राज्यों पर लागू है, तो आपको ये भी जाननी चाहिए। P T P T of view से और प्लस मीन्स ऑफ व्यू से, इंटरव्यू ऑफ व्यू से आप लोग जाननी चाहिए I L P किन राज्यों में लागू और ये क्या है, यह किस रूप से कार्य करता है। मणिपुर राजपत्र अधिसूचना के माध्यम से इनर लाइन परमिट के शासन के तहत लाया गया था। तो ये किस अधिसूचना के तहत, किस राज्य के अधिसूचना के तहत लाया गया था? तो मणिपुर। तो सॉरी, यहाँ पर सॉरी मिस्टेक हो गया है। अफगानिस्तान मुद्दे पर यहाँ पर होगा। अफगानिस्तान मुद्दे पर भारत के नागरिकों के संबंध में नीति कुछ पॉइंट कुछ एरर हो जाते हैं, टाइपिंग मिस्टेक, उसके संदर्भ में थोड़ा कोऑपरेट कीजिएगा। तो यहाँ पर अफगानिस्तान मुद्दे पर भारत के नागरिकों के संबंध में नीति क्या है उसे देखते हैं। तो सभी भारतीय नागरिकों को वापस सकुशल लाने का प्रयास जारी है। तो यहाँ जारी प्रयास है, उसके संदर्भ में वायुसेना का विशेष विमान सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर, तो इसके संबंध में आप लोग पीटी फैक्ट्री पता कर लीजिएगा क्या है सी ग्लोब मास्टर। और एयर इंडिया की कमर्शियल फ्लाइट जारी है, वेट वेट वेटिंग स्थिति स्थिति में रखा गया है कमर्शियल फ्लाइट को, जो भी जिनको इच्छा होगा वो अफगानिस्तान से भारत आ सकते हैं। इसमें भारतीय नागरिक को तो वापस लाया ही जा रहा है, साथ में अफगान अफगानिस्तान के अफगानिस्तान के इच्छुक लोगों को भी लाने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि भारत ने इस संदर्भ में कुछ निर्णय लिए हैं। हिंदू और सिख समुदाय के लोगों को शरण देगा भारत, जैसा कि न्यूज़ में आप लोगों को देख रहे हैं। इसके संदर्भ में अभी आगे है, देखते हैं क्या है। भारत शरणार्थियों की स्थिति के बारे में वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन संयुक्त राष्ट्र समझौते और उन्नीस सौ सड़सठ का प्रोटोकॉल हस्ताक्षर नहीं किया है। ध्यान देने योग्य आप लोगों को नोट में आप लोग याद रखिए, इस यह हस्ताक्षर नहीं किया, इसलिए भारत इस संबंध में राष्ट्रीय स्तर पर कोई वैध दस्तावेज तैयार करने के लिए विवश नहीं है। यह कोई देश इसे नहीं बोल सकता है, बाध्य नहीं कर सकता है कि आप शरणार्थियों को को पनाह दीजिए। पर संयुक्त राष्ट्र ने आग्रह किया है सभी देशों को, जहां भी जाते हैं अफगानिस्तान के नागरिक उसे शरण दे, तो भारत नैतिकता के आधार पर इसे जरूर शरण दे रहा है।
तो इसके संदर्भ में कोई विधि विधान भारत में नहीं है, इसके विभिन्न कारण उसे आगे स्पष्ट किया जाएगा। नोट आप लोग को याद रखनी चाहिए, क्या पक्षकार नहीं होने के बावजूद भारत शरणार्थियों बहुत बड़ी निवास करती है, तो ये अवैध प्रवासी के रूप में भी निवास करती है, बहुत से शरणार्थी के रूप में प्रवास करती है, जैसे हाल में म्यांमार के मामले में देखने को मिला जहाँ सेना तख्ता पलट हुए तो उसके बाद आपको वापस आई, बांग्लादेश के संदर्भ में है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को देखनी चाहिए, ध्यान रखनी चाहिए। सभी चीज़ें एक दूसरे से कोऑर्डिनेट है, एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, तो सभी न्यूज़ों पर आप लोगों का ध्यान सिरे से वार रहने चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग बनाम स्टेट अरुणाचल प्रदेश उन्नीस सौ छियानवे, इसे वाद को आप लोग याद कर लीजिए आज के बाद, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब भी शरणार्थी का मुद्दा आएगा प्लस अवैध प्रवासी का मुद्दा आएगा, इस वाद को आप लोग को जरूर इंक्लूड करना है अपने आंसर राइटिंग में। तो सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा था इस राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग स्टेट अरुणाचल प्रदेश वाद उन्नीस सौ छियानवे में, तो इसके संदर्भ में अरुणाचल प्रदेश सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा, सभी अधिकार नागरिकों के लिए उपलब्ध है, जबकि विदेशी नागरिकों सहित व्यक्तियों की समानता का अधिकार और जीवन का अधिकार उपलब्ध है। तो समानता का अधिकार और जीवन का अधिकार इक्कीस और चौदह जरूर आप लोगों को जाननी चाहिए, वो क्या है, किस संदर्भ में है, सुप्रीम कोर्ट किसको मान्यता देता है। सार्वभौमिक सार्वभौमिक जो प्राकृतिक अधिकार है उसके संदर्भ में इसकी चर्चा की जाती है। तो इस वाद को आप लोगों को पता होनी चाहिए इस संदर्भ में आंसर राइटिंग और इंटरव्यू के संदर्भ में। चलिए इसके बाद देखते हैं तर्क भारत का क्या है, जो दोनों एक्ट जो आपको इस दोनों एक्ट में आप नहीं शामिल होता है, जो संयुक्त राष्ट्र भारत शरणार्थियों के बारे में जो संयुक्त राष्ट्र का समझौता है उन्नीस सौ इक्यावन और प्लस जो उन्नीस सौ सड़सठ का प्रोटोकॉल है उसके संदर्भ में भारत क्यों नहीं शामिल हुआ, उसके संदर्भ में भारत का तर्क देख लेते हैं क्या है, तो ही जानिएगा क्यों नहीं भारत शामिल होता है। केवल नागरिक और राजनीतिक अधिकारों का उल्लंघन से संबंधित है, लेकिन व्यक्तियों के आर्थिक अधिकारों से संबंधित नहीं है। तो इसलिए केवल यह राजनीतिक और नागरिक जो राजनीतिक रूप से प्रताड़ित हैं प्लस केवल नागरिक जो शरणार्थी जो मान लीजिए अफगानिस्तान में भी विवाद उत्पन्न हुआ, वहाँ से नागरिक भाग रहे, उसके संदर्भ में प्रावधान करता है, उनके आर्थिक अधिकारों से संबंधित नहीं। इसलिए भारत हमेशा संशय की स्थिति में रहता है कि अगर ये शरणार्थी आते हैं तो उसकी आर्थिक स्थिति किस अधिकार, अधिकार क्या होंगे, किस रूप से उसको प्रदान किया जाएगा, इसलिए भारत इसमें सुधार की मांग करता है। यह प्रावधान दक्षिण एशियाई के संदर्भ में नहीं है। दक्षिण एशियाई देश है उनके संदर्भ में यह प्रावधान नहीं है। उन्नीस सौ इक्यावन का जो एक्ट लाया गया था, समझौता जो लाया गया था संयुक्त राष्ट्र के संदर्भ में, भारत के लिए यह आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक समस्याओं को उत्पन्न करता है। तो आप लोग देख रहे होंगे म्यांमार का मुद्दा जो हुआ था, बांग्लादेश का रोहिंग्या मुसलमान का जो मुद्दा रहा है, और भी जो अफगानिस्तान के संबंधी में जो मुद्दा रहा था प्रवासी के संदर्भ में, तो उसके संदर्भ में यह क्या उत्पन्न करता है, आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक समस्या को उत्पन्न करता है। क्योंकि भारत पहले ही विश्व का दूसरा सबसे सबसे बड़ी जो जनसंख्या वाला देश है उसके संदर्भ में प्रवा-, अप्रवासी जो हैं वो कैसे आके भारत में रहेंगे, उसके संदर्भ में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्या उत्पन्न होती है। इसलिए भारत इस संबंध में संशय की स्थिति में रहता और सुधार की मांग करता है। तो मॉडल प्रश्न आप लोग को सामने रखा गया है, इसके लिए प्रैक्टिस आप लोग टेलीग्राम पर चैनल बना हुआ है, दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस, एनालिसिस का युक्ति IAS का टेलीग्राम बना हुआ, आप लोग सर्च कीजिए और डायरेक्ट जुड़ जाइए, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहता है वहाँ से डायरेक्ट ऐड, ऐड होइए और डेली आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। आप लोग को बेहतर, अ, बेहतर स्थिति में आप लोग खुद को पाइएगा, क्योंकि डेली प्रयास करने से ही मेंस का अंतिम परिणाम आपका आएगा। चलिए देखते हैं शरणार्थियों के संबंध में भारत की नीति क्या है। अवैध प्रवासी भारत की महत्वपूर्ण समस्या के रूप में युक्ति युक्तियुक्त विवेचना कीजिए। तो शरणार्थी के संबंध में भारत की रणनीति क्या है, भारत की नीति क्या है, इसका, इसकी चर्चा करना। साथ में अवैध प्रवासी एक महत्वपूर्ण समस्या है, उसकी युक्तियुक्त आप लोगों को विवेचना करना है। भावनाओं में मत बहिएगा। सबसे पहले अब जब सिविल सर्वेंट स्टूडेंट एस्पिरेंट हैं तो सबसे पहले आपको भावनाओं से युक्त होना, मुक्त होना चाहिए। आपके लिए किसी प्रकार की धार्मिक, राजनीतिक और जो आपकी व्यक्तिगत भावना है इस आंसर राइटिंग में नहीं नज़र आनी चाहिए। अगर नज़र आती है तो कहीं ना कहीं आपको सिविल सेवक बनने से दूर करता है यह भावना। तो आप लोग एक कॉन्सेप्ट क्लियर और संतुलित आंसर देने का प्रयास करिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पीटी मॉडल प्रश्न क्या है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग बनाम स्टेट अरुणाचल प्रदेश सर्वोच्च न्यायालय निर्णय कब आया, तो ये आपको पीटी में बताना, कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं या टेलीग्राम चैनल पर ऐड होकर वहाँ आप जवाब दे सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र का उन्नीस सौ सड़सठ का प्रोटोकॉल किससे संबंधित है तथा इनर लाइन परमिट निम्न में से कौन सा राज्य से संबंधित है। तो ये सब पीटी फैक्ट है, आप लोग और भी पीटी फैक्ट निकाला जा सकता है, इतना ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग देखिए और भी चीज़ें देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है क्योंकि बहुत सी चीज़ों को PT plus mains plus interview के संदर्भ में आप लोगों को शामिल किया जाता है। तो धैर्य के साथ अगर आप लोग तैयारी करते हैं तो बहुत ही और भी जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उसके उनसे आप बेहतर स्थिति में होंगे। क्यों? क्योंकि आपको तीनों फॉर्मेट को कोऑर्डिनेट करा के एक साथ कराया जा रहा है। यह फॉर्मेट अभी तक किसी भी यूट्यूब चैनल के द्वारा प्रस्तुत नहीं किया गया, युक्ति द्वारा यह प्रयास किया गया है। आप लोग सर्च कर सकते हैं इस ऐसे फॉर्मेट को, अगर कहीं मिलता है तो आप लोग स्वयं आप लोग स्वयं निर्णय ले सकते हैं। और इतना बेहतर तरीके से आप लोगों को तैयारी करा रहा है, कुछ वक्त ज़रूर लगता है, पर इतना अगर करते हैं तो डेली पाँच टॉपिक कर, कवर कर रहे हैं तो पाँच के पाँच के संदर्भ में आपका विशेष जानकारी आपको प्राप्त होगी। तो आप लोग निश्चिंत होकर तैयारी कीजिए, देखिए, समझिए और अपने आंसर राइट को इम्प्रूव कीजिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं।
जैसा कि कल मैंने चर्चा भी किया था, तालिबान का जो इस बार का जो तालिबान है कुछ नवीन प्रवृत्तियों को लेकर आया है। उसके प्रवक्ता जो हैं रुबेल समान जी, वो उन्होंने ये कहा है क्या महिलाओं को अधिकार दिया जाएगा, उसके संदर्भ में जो कुछ अधिकार हैं उस उनको बहाल किया जाएगा, पर फिर भी शरिया लॉ की बात की गई है, तो इसलिए संशय की स्थिति बनी हुई है। क्या अंतिम अंतिम रूप क्या होगा इसका, तो इसके संदर्भ में वेट एंड वॉच की स्थिति है, जल्दबाजी में कुछ कहना सही नहीं है, तो ये बहुत ज़रूरी होता। साथ ही वहाँ के जो सरकारी सेवक थे पूर्व को, उसको वापस कार्य में लौटने के लिए कहा गया। तो ये न्यूज़ ओरिएंट है आप लोगों को, यह मेंस में आप लोगों को काम देगा ऐड करने पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप लोग इसे एक बार न्यूज़ ज़रूर देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, नीचे न्यूज़ आपको मिलेगा, बहुत महत्वपूर्ण न्यूज़ आप लोग को आज मिलेगा। आप लोग को यूं इस, इस न्यूज़ पर ध्यान रखना चाहिए। केंद्र जजों की सुरक्षा के लिए केंद्रीय स्तर सुरक्षा बल बनाना संभव नहीं, केंद्र सरकार का यह कहना है। यह युक्तियुक्त भी प्रतीत होता है। अगर ऐसे मामले बार बार आते हैं तो सभी के लिए सुरक्षा बल संगठन निर्माण करना उचित नहीं प्रतीत होता है। को राज्यों के साथ कोऑर्डिनेट करने की बात की जा सकती है। तो ये इसके संबंध में आपको एक व्यू देखना चाहिए और इसको जानना चाहिए, और भी क्या प्रावधान है इसके संदर्भ में, सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश क्या है, गाइडलाइंस क्या है, इसके संदर्भ में आप लोगों को देखनी चाहिए। नेक्स्ट है, आगे चलिए देखते हैं, आपको आगे और न्यूज़ मिलेगा, नीचे है। चलिए, हाँ, आप लोगों को यहाँ पे एक न्यूज़ ज़रूर मिलेगा, देखिए क्या है। अभी जैसे कि फर्स्ट न्यूज़ पेज में ही न्यूज़ था, ई ई वीज़ा का मैंने चर्चा किया था, वो क्या है उसके संदर्भ में बातें देखते हैं। भारत सरकार अफगान नागरिकों को देगी ई इमरजेंसी वीज़ा सुविधा देगी, इमरजेंसी वीज़ा की सुविधा दे रही है, तो आप समझ सकते हैं भारत शरणार्थी के संदर्भ में भी जागरूक है। ऐसा नहीं कि भारत भारत शरणार्थी जो समझौता उस पर आपको हस्ताक्षर नहीं किया या उसका पक्षकार नहीं है तो भारत शरणा जो भारत में शरणार्थी आ रहे हैं उसको धक्के मार कर भारतीय सीमा से बाहर निकाल देगा या तालिबानी प्रवृत्ति के रूप में गोली मार कर हत्या कर देगी, ऐसा कुछ नहीं है। अवैध प्रवासी हमारे यहाँ बहुत दिनों से हैं, बांग्लादेश की आज़ादी से पूर्व की पूर्व भी हैं, म्यांमार के संबंध में भी हैं, तो भारत इसके संदर्भ में सचेत रहता है। राष्ट्रीय सुरक्षा बहुत ज़रूरी होती है, तो इसके संदर्भ में हालांकि भारत ई इमरजेंसी वीज़ा की सुविधा अफगान नागरिकों को दे रही है। इसके संबंध में बहुत से न्यूज़ है, देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। उसके साथ आपको की पॉइंट क्या जानना चाहिए वो ज़रूरी है, चलिए उसकी पॉइंट को देखते हैं। नई उदार वीज़ा व्यवस्था क्या है? यह इमरजेंसी है, अगर इमरजेंसी को हटा दिया जाए तो ई वीज़ा आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब इमरजेंसी की बात आती है तो किसी विशेष परिस्थिति में दिया जाता है। लेकिन ई वीज़ा व्यवस्था भारत में है, वो कब से है, वो किस रूप से है, देखते हैं।
क्योंकि जब ई इमरजेंसी वीज़ा की चर्चा हुई है तो ई वीज़ा से संबंधित प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो नेक्स्ट, नई उदारवादी ई वीज़ा व्यवस्था क्या है इसको जानते हैं। तो ई वीज़ा प्रणाली का विचार बहुत पुराना नहीं है, बल्कि यह 10 वर्षों से पूर्व की यह व्यवस्था चलन में आई है। 2010 के बाद यह चलन में आई है। तो यह ज़्यादा पुराना, एक दशक पुराना कॉन्सेप्ट है। तो चलिए देखते हैं क्या है। वर्ष 2010 में ही भारत पांच देशों के साथ जापान, सिंगापुर, फिनलैंड, लक्जमबर्ग और न्यूजीलैंड के नागरिकों के साथ आगमन पर्यटक visa, tourist visa on arrival TVOA जारी किया, शुरुआत किया। यहीं से ई वीज़ा कॉन्सेप्ट का जन्म होता है। तो इसके संदर्भ में आप लोगों को जानना चाहिए किन देशों के साथ शुरू किया गया, तो इन पांच देशों के साथ। तो सबसे पहले आप लोगों को पीटी फैक्ट के रूप में ये जानना चाहिए। नेक्स्ट, भारत की यात्रा को और अधिक सहज अनुभव करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक यात्रा प्राधिकार, इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन ETA से युक्त आगमन पर पर्यटक वीज़ा की सुविधा 27 सितंबर 2014 से शुरू कर दी गई। तो 27 सितंबर 2014 को विधिवत रूप से यह नया कॉन्सेप्ट के साथ, हालांकि ई वीज़ा आपको 2010 से पाँच पाँच देश को साथ शुरू किया गया था और इसको इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन के साथ 27 सितंबर 2014 से शुरू कर दिया गया। नेक्स्ट है, 1 अप्रैल 2017 से देश में नई उदार ई व्यवस्था, ई वीज़ा व्यवस्था लागू की गई। तो कब से की गई? 1 अप्रैल 2017 से। यह दुनिया भर में भारत की यात्रा योजना बना रहे 161 से अधिक देशों के नागरिकों के लिए लाया गया था। तो 1 अप्रैल 2017 से 161 से अधिक देशों के लिए। नेक्स्ट है, ई वीज़ा पर्यटक व्यापार, पर्यटन व्यापार, चिकित्सा, रोजगार, ई वीज़ा और फिल्म वीज़ा, इंटर्न वीज़ा और फिल्म वीज़ा जैसी नई श्रेणियों को स्थान देता है। तो ई वीज़ा के के तहत कौन कौन से और भी और भी और भी चीज़ों को शामिल किया, जैसे पर्यटन, व्यापार, चिकित्सा, रोजगार, इंटर्न वीज़ा और फिल्मी वीज़ा के तौर पर आके यहाँ पर अपना कार्य जो भी संबंधित चीज़ें वह कर सकते हैं। क्रूज पर्यटकों के लिए, क्रूज जो व्यवस्था, समुद्री जो यात्रा करते हैं उनके लिए भी क्रूज पर्यटकों को बढ़ावा देने के लिए ई वीज़ा सुविधा 24 हवाई अड्डों के साथ तीन बंदरगाहों कोचीन, गो, गोवा, मंगलोर से माध्यम से भारत द्वारा एक सौ एक सौ इकसठ देशों से अधिक को यह वीज़ा उपलब्ध कराता है। तो यह आप लोग आंकड़ा देखते रहिएगा पीटी फैक्ट के तौर पर। नेक्स्ट है, ई वीज़ा योजना के तहत आवेदन की अवधि 30 दिन से बढ़ाकर एक सौ एक सौ बीस दिन कर दिया गया, अर्थात 120 दिन ई वीज़ा के तहत भारत में लोग रह सकते हैं और अपने गतिविधि को कर सकते हैं।
साथ ही ई वीज़ा वाले पर्यटकों की संख्या 2014, 15, 16, 18 में क्रमशः 0.13 लाख था, 3139 लाख था। इससे बढ़ते बढ़ते आप लोग आंकड़ा देखते हैं बारह पॉइंट वन लाख हो गया, बारह पॉइंट वन जीरो लाख हो गया। तो आंकड़ा बढ़ रहा है तो पर्यटन वीज़ा भी बढ़ रहा है। हालांकि उन्नीस सौ बीस की स्थिति अभी स्पष्ट नहीं, क्योंकि कोरोना के काल में आंकड़े जारी नहीं किए गए थे, क्योंकि सभी इंटरनेशनल फ्लाइट बंद था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मेंस मॉडल प्लस अफगानिस्तान मामले ई वीज़ा नीति किस रूप से प्रभावी है और इस संबंध में भारत की नीति क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो ई वीज़ा नीति क्या है अफगानिस्तान के मामले में आप लोग को बतानी है। बाकी न्यूज़ आपको इस कटिंग से, पेपर के कटिंग से मिलेगा। बाकी यहाँ से आप लोग ऐड करके आप लोग आंसर फॉर्म में टेलीग्राम के चैनल पर सेंड कीजिए। टेलीग्राम का ग्रुप बना हुआ है। चलिए देखते हैं पीटी फैक्ट क्या है, मॉडल प्रश्न क्या है। ई वीज़ा प्रणाली भारत में कब अपनाया गया, ई वीज़ा प्रणाली का कितने देशों को छूट दी गई और टूरिस्ट वीज़ा ऑन अराइवल की शुरुआत कब की गई, टी वी ओ ए की शुरुआत कब की गई, और भी पीटी फैक्ट यहाँ से निकाले जा सकते हैं। आप लोग प्रयास कीजिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। आप लोग शेयर करते रहिए टेलीग्राम पर, यूट्यूब को शेयर करते रहिए और हमें प्रमोट करते रहिए ताकि और भी हम लोग बेहतर तरीके से प्रयास करते रहें। आप लोगों के साथ बहुत साझा किया जा रहा है सारगर्भित चीज़ों को। हमारा प्रयास है आप लोगों को बेहतर से बेहतर चीज़ें उपलब्ध कराने के लिए और परीक्षा उपयोगी चीज़ें आप लोगों के सामने लाने के लिए। अनर्गल चीज़ों से दूर बचा जाए, सारगर्भित रूप से तैयारी की जाए ताकि जो प्रतिशतता है पास होने का, चयन होने का, वो बढ़े। आप जितनी गलतियां कम करेंगे चयन का आधार आपका उतना अधिक प्रबल होगा। इस कॉन्सेप्ट को आपको मानिए और युक्ति इसी को मानता है, गलती कम कीजिए और चयन का आधार आपका प्रबल अधिक होगा। इसी संदर्भ में तो आपको कल मैंने इस पर भी चर्चा किया था कि भारत अफगानिस्तान पर बहुत ही बहुत ही आपका जो भारत अफगानिस्तान संबंध है बहुत ही बहुत ही प्रबल रूप से संबंधित स्थिति को दृष्टिगोचर करता है। उसके विभिन्न आयाम की चर्चा किया था, क्यों भारत को वेट एंड वॉच की स्थिति में रहना चाहिए, क्योंकि भारत के हित बहुत ही अफगानिस्तान से जुड़े हुए हैं। क्योंकि जब कल का वीडियो आप लोग देखिए जाके वहाँ पर किन किन मुद्दों पर चर्चा की गई थी, उन सभी मुद्दों के साथ एक व्यापार भी मुद्दा था जिस पर आज विस्तृत डाटा दिया गया है, जो पीटी ऑफ फैक्ट से प्लस मेंस ऑफ फैक्ट से आप लोगों को यह बहुत ही उपयोगी होगा और यह उपयुक्त है। तो इसके संदर्भ में आप लोग चीज़ें को जो भी न्यूज़ दिया उसको आप लोग की पॉइंट के रूप में शामिल कीजिए और बहुत अच्छा डाटा दिया गया है, इसे आप यूज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ क्या है। नेक्स्ट न्यूज़, सैनिक वापसी को लेकर अपनों के निशाने में आए बाइडन क्यों नहीं आएंगे, इसके संदर्भ में न्यूज़ दिया हुआ है। तो आपको स्पष्ट व्यू बनाने में यह न्यूज़ काम देगा। साथ ही चीन, रूस, ईरान अवसरों का लाभ उठा रहा है। तो कल मैंने चर्चा किया था क्या क्या रूस अफगानिस्तान मुद्दे पर रूस का क्या रुख होगा, रूस किस रूप से मान्यता देता है, साथ ही त्रिगुट जो है, त्रिगुट चीन, तुर्की और पाकिस्तान, उसके साथ ईरान, ईरान का स्थिति जो है क्या स्पष्ट होता है, इसके संदर्भ में क्या वेट एंड वॉच की स्थिति में, तो सारी सारी चीज़ें आज स्पष्ट हो गई हैं। तो इसके संदर्भ में आप लोग न्यूज़ कल के जो वीडियो एनालिसिस है उसमें आप लोग ऐड कर लीजिए, ये न्यूज़ दिया हुआ है। ईरान क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि अफगानिस्तान जाने के लिए ईरान का मार्ग हमें उपयोग करना पड़ता है, तो इसके संदर्भ में ईरान भी महत्वपूर्ण हो रहा था। तो इस संदर्भ में जो न्यूज़ दिया गया आप लोग इसे देखिए। आप लोग मैप के आधार पर भी इस न्यूज़ एनालिसिस को देख सकते हैं। मैप आप लोग सामने रखिएगा तो इसके संदर्भ में बहुत बेहतर होता है, बेहतर आप लोग की तैयारी होगी। नेक्स्ट आप लोग को है, <coughs> रूस ने स्पष्ट कहा है, क्या कहा है भाई, अफगानिस्तान में गिनी से बेहतर है तालिबान का राज, रूस रूस का कहना है। यह रूस दो मामले में कह रहा है, दो मामले से कह सकता है। एक तो उन्नीस सौ निन्यानवे का जो उसका विघटन हुआ था उसके संदर्भ में, दूसरा अमेरिका के विरोधी नीति के संदर्भ में यह कहा जा रहा है। तो इसके संदर्भ में तालिबान बेहतर है या नहीं है वो समय आएगा पता चल जाएगा। पर भारत का रूस के साथ संबंध है, उसके राजनयिक संबंध है, तो इस संदर्भ में आपको न्यूज़ देखनी चाहिए किस रूप से उसका बयान आ रहा है, वो किस रूप से आगे बढ़ रहा है। एक छोटा न्यूज़ है, बांग्लादेश भी तालिबानी सरकार को समर्थन देने के मूड में है। तो ये हमारे जितने भी पड़ोसी है उनके आप लोग के आप लोग का उनका जो भी न्यूज़ आता है उसको आपको नज़र रखनी चाहिए ताकि आप एक बेहतर राय बनाने में सक्षम हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इस आप जाति जन, जन जातिगत जो जनगणना की बात उठती है बार बार और सरकार उसे क्यों नहीं कर कर रही है, तो इसके संदर्भ में जो आंकड़े दिए हुए गए हैं, प्रश्न किया गया, क्वेश्चन किया गया है, तो आपको इसको इस आर्टिकल को पढ़ना चाहिए और एक व्यू आपका ज़रूर बनेगा आज कि सरकार क्यों नहीं जातिगत जनगणना करती है, सभी जातियों का केवल एससी और एसटी के संदर्भ में ही क्यों करती है। तो इस कॉन्सेप्ट को आप लोग आज न्यूज़ में देखिए, क्योंकि संवैधानिक प्रावधानों के तहत यह किया जा रहा था। तो और भी क्या बातें हैं इसके संदर्भ में, डॉक्टर एन के वर्मा जी जो हैं वो उन्होंने कुछ पीटी पॉइंट, मेंस पॉइंट और इंटरव्यू पॉइंट आप लोगों के लिए लाए हैं, तो आप लोग देख सकते हैं, इसे इसे अपने आंसर राइटिंग में व्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको ये भी आप लोगों को आर्टिकल पढ़ना चाहिए, लक्ष्य कठिन है पर असंभव नहीं। ये सौर ऊर्जा के संबंध में, नवीकरणीय ऊर्जा के संबंध में, हाइड्रोजन नीति के संदर्भ में बातें करता है। इसके संदर्भ में आप लोगों को देखनी चाहिए, न्यूज़ पढ़नी चाहिए। नेक्स्ट आपको नीचे न्यूज़ मिलेगा, आइए यहाँ देखते हैं। कल पीछे के वीडियो में स्क्रैपेज पॉलिसी जो था उसके संदर्भ में विस्तृत चर्चा की गई है। आप लोग दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस का जो प्लेलिस्ट है वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। इस नीति पर विस्तृत चर्चा उसी के संदर्भ में गडकरी जी के द्वारा एक एक समर्थक बयान आया, उसको आप देखिए, उसको ऐड कर लीजिएगा उस वीडियो के साथ। चलिए देखते हैं, इस आपको ये न्यूज़ ज़रूर जानना चाहिए। निर्यातकों के लिए रोड टेप स्कीम लागू कर दिया गया है 1 जनवरी 2021 से। उसके संबंध में कुछ प्रोत्साहन नीति को बढ़ावा दिया गया, उसके संबंध में न्यूज़ है, उसे आप देखिए। उसके साथ की पॉइंट आप लोगों को जानने चाहिए क्या, वो चलिए देखते हैं। तो की पॉइंट क्या है, की पॉइंट के रूप में है रोड टेप क्या है, R O D road T E P tape क्या है, इसे जानिए। और इसे जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि निर्यात प्रोत्साहन को ये बल देता है। तो इसके संदर्भ में निर्यात उत्पादकों और शुल्कों और करों में छूट देता है। Remission of duty of tax and export products road tax जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है। तो किससे संबंधित है, निर्यात उत्पादों पर शुल्कों और तथा करों में छूट देता है। यह यह किसके एवज में आएगा, ये रोड टेप आएगा, merchandise export from from India scheme M E I S के के स्थान पर लेगा। ये योजना चलाई गई थी सरकार के द्वारा, जिसके डब्ल्यू ए डब्ल्यू टी ओ के द्वारा अमेरिका के बाद, अमेरिका विरोध के बाद डब्ल्यू टी ओ मुद्दा आया था, जिसके बाद ये कुछ विसंगतियाँ नज़र आई थी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो इसको बदला गया, उसके स्थान पर नया रोड टेप लाया गया है। तो इस न्यूज़ पर आप लोग नज़र होनी चाहिए। तो नोट देख लीजिए, अमेरिका के शिकायत के बाद एक विवाद निपटारा पैनल के बाद भारत में एम ई आई एस जो था मर्चेंडाइज जो एक्सपोर्ट था उसके संदर्भ में जो विसंगतियाँ उसको दूर करने के लिए फैसला सुनाया, क्योंकि इसने पाया कि योजना के तहत दिए गए शुल्क क्रेडिट इसकी स्क्रिप्ट विश्वविद्यालय विश्व व्यापार संगठन के मापदंडों से असंगत है, मेल नहीं खाते हैं। तो इसके संदर्भ में आप लोगों की जानकारी होनी चाहिए। सभी देखिए, सभी जो कॉन्सेप्ट होते हैं एक दूसरे से टैली करते हैं, इसलिए सभी को एक के बाद एक सिलसिलेवार ढंग से आप लोगों की जानकारी होनी चाहिए, तो ही जाके आप एक परफेक्ट आंसर लिख सकते हैं और बेहतर आंसर लिख सकते हैं। तो इसलिए सभी चीज़ों को देखना और समझना ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, 1 जनवरी 2021 से सभी योग्य वस्तुओं पर निर्यात पर लागू होगा रोड टेप स्कीम। तो कब से लागू हो? 1 जनवरी 2021 से सभी योग्य निर्यात वस्तुओं पर लागू हो जाएगा। यह योजना जीएसटी के इनपुट टैक्स क्रेडिट क्रेडिट के लिए स्वचालित मार्ग का निर्माण करने के लिए भारत निर्यात बढ़ावा सहायता करेगी। तो किसके लिए? इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो ये क्या होता है कॉन्सेप्ट, आप लोग को सर्च कर लेनी चाहिए, जान लेनी चाहिए। यह योजना निर्यात पर लगने वाले शुल्क को कम करने, निर्यातकों को प्रोत्साहित करेगी। तो किसको करेगी? निर्यातकों को प्रोत्साहित करेगी। इसके तहत निर्यातकों, एक सेकेंड, हाँ हाँ, इसके तहत निर्यातकों के लिए उत्पादन के बाद लागत कम करने विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ के समन्वय किया जाएगा। तो सभी के साथ समन्वय किया जाएगा रोड टेप स्कीम के साथ। यह युक्तियुक्त प्रतिबंध उपबंध को लाता है, तो इसके साथ सारी व्यवस्थाएं साथ में होंगी। लाभ क्या होगा भारत को इसके संदर्भ में देखते हैं।
भारतीय निर्यातकों निर्यातक के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानकों को पूरा करने में सक्षम होंगे, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों पर निर्भर होने के बजाय देश के भीतर निर्यातकों को सस्ती परीक्षण या प्रमाणन उपलब्ध कराएगा यह। तो किस रूप से यह अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को अब निर्भरता जो थी प्रमाणन की, आईएसओ की, बौद्धिक संपदा की, तो उसके संदर्भ में जो डॉट से अब क्लियर हो गए निर्यातकों के, तो इसके संदर्भ में ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। इसके तहत एक्सपोर्ट जो होगा के लिए टैक्स असेसमेंट पूरी तरह से ऑटोमेटिक हो जाएगी, तो ये ऑटोमेटिक फॉर्मेट को लाएगा, इसके लिए भी यह लाभ होगा भारत को। व्यवसायों को एक स्वचालित धन वापसी मार्ग माध्यम से जीएसटी के लिए धन वापसी तक पहुंच होगी, तो ऑटोमेटिक रिफंड की व्यवस्था इसके माध्यम से की जा सकेगी। तो इसके संदर्भ में भी बातें लाभ होंगी भारत को, भारत के निर्यातकों को। इससे देश के लिए अर्थव्यवस्था उद्यम को कार्यशील पूंजी में वृद्धि होगी। तो इसके संदर्भ में आपको बहुत सी चीज़ें देखने को मिले। मेंस मॉडल प्रश्न को यहाँ से देख सकते हैं। निर्यातक उत्पाद जो उत्पादों पर शुल्क तथा करों में छूट, अच्छा अर्थात रोड टेप स्कीम है, भारत के निर्यात प्रोत्साहन को बल देगा। इस संबंध में डब्ल्यू ए टू के प्रावधान की चर्चा के प्रावधानों की चर्चा डब्ल्यू ए टू का क्या प्रावधान है इसके संदर्भ में आप लोग चर्चा कीजिए और अपना आंसर मॉडल आप लोग टेलीग्राम पर सेंड कीजिए, जिसका ग्रुप बना हुआ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग ऐड हो सकते हैं। रोड टेप कब लागू लागू किया गया, रोड टेप पूर्व निर्यात के कौन सी योजना कार्य कर रही थी, तो दोनों आपको पीटी फैक्ट है और भी पीटी फैक्ट निकाले जा सकते हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, इसी न्यूज़ से संदर्भित एक और की पॉइंट आप लोगों को जरूर जानना चाहिए क्या, तो उसे देख लेते हैं। उसके बाद वीडियो समाप्त होगा आज का, हालांकि लंबा वीडियो है, कोई बात नहीं है। चलिए देखते हैं। डब्ल्यू टी की सातवीं व्यापार समीक्षा बैठक हाल में की गई, उस वो क्या था उसे देख लेते हैं। एक सेकेंड, इसको सेटिंग थोड़ा कर लीजिए, नहीं तो बंद हो जाएगा, हर चीज़ को देख के चलना पड़ता है। हम्म, चलिए देखते हैं क्या है यह व्यापार नीति, उसके संदर्भ में चर्चा कर लेते हैं। सातवीं व्यापार समीक्षा नीति जनवरी अर्थात 9 जनवरी को किया गया 2021 में ही, तो ये ताज़ा ताज़ा मामला है। तो क्या समीक्षा बैठक थे इसी संदर्भ में था कि डब्ल्यू टी ओ का जो प्रावधान भारत के संदर्भ में है, तो क्या रणनीति अपनाई जाए, समीक्षा हर साल होता किया जाता है, तो सातवीं समीक्षा बैठक की गई है। चलिए देखते हैं, इससे पूर्व 2015 में की गई थी यह समीक्षा बैठक। तो देखिए कितने लंबे समय के बाद यह समीक्षा बैठक की। भारत अपने समीक्षा बैठक जो अंतर्राष्ट्रीय का वो प्रत्येक साल करता है, पर डब्ल्यू एच ओ प्रत्येक देश के साथ समीक्षा बैठक करती है उसके व्यापार नीति के संबंध में। तो जो पिछला बैठक था वो 2015 में किया गया था, वर्तमान 2021 में। तो देख सकते हैं कितनी लंबी अवधि के बाद समीक्षा बैठक की गई है। तो जनेवा स्थित जो डब्ल्यू टी ओ है, भारत की सातवीं समीक्षा बैठक नीति समीक्षा थी कहाँ की गई? जनेवा में, न कि भारत में, जनेवा में ही की गई। डब्ल्यू टी ओ ने क्या सराहना की है? डब्ल्यू एच ओ भारत की बहुत सी नीतियों की सराहना की है, प्रशंसा की है, तो उसका संदर्भ में देखते हैं क्या है।
वर्ष 2016 में भारत द्वारा प्रस्तुत किए गए जीएसटी के मामले में भारत की सराहना की है। जीएसटी के प्रोत्साहन नीति जो है उसके संदर्भ में, क्योंकि एक टैक्स जरूरी था भारत के लिए, तो भारत के विपक्षी दलों द्वारा जीएसटी का हमेशा विरोध किया गया, कुछ न्यूज़ चैनलों द्वारा विरोध किया गया। तो जीएसटी अगर हमें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करना है, सभी के साथ समरूपता लाना है, तो हमें ऐसी व्यवस्था को कायम करनी होगी जहां एक रूप कर व्यवस्था हो, क्योंकि समसामयिक रूप से सारे कर सभी देशें इसी ओर बढ़ रही है, तो हमें भी इस ओर बढ़ना है। हमारे आंतरिक समस्याएं कुछ और हो सकती है, पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं में हमें साथ चलना होता है अंतर्राष्ट्रीय सिस्टम के साथ। इसलिए डब्ल्यू एच ओ ने जीएसटी को एक अच्छा कदम माना भारत के संदर्भ में। भारतीय व्यापार सम, सुविधा समझौता जो ट्रेड फैसिलिटी एग्रीमेंट जो होता है करे जाने तो भारत का कदम उठाया जो उसके संदर्भ में भी सराहना की, प्रशंसा की है। तो आप लोग जो भी कॉन्सेप्ट है आप लोग देखते चलिएगा। जीएसटी को व्यापार सुविधा समझौता क्या था, व्यापार सुविधा सुविधा समझौता उद्देश्य सीमा शुल्क के प्रक्रियाओं में तेजी लाना और व्यापार में सरल और तीव्र सुगम बनाना था। तो इसके संदर्भ में भारत ने कुछ दिशा निर्देश दिए थे, उसके संदर्भ क्रियान्वयन किया था, तो उसको आप लोगों को नज़र रखनी चाहिए। देश देश में व्यापार सुगमता दिशा में किए गए प्रयास के मामले में बहुत से प्रयास भारत के किए गए, उसके भी मामले में प्रशंसा की गई है डब्ल्यू एच समीक्षा बैठक में। तो आप लोग उस पर उस पर नज़र होनी चाहिए। Ease of doing business report के तहत ट्रेंडिंग अकार्ड बॉर्डर्स यानी बीमा सीमा पार व्यापार संकेतक में भारत को बेहतर रैंकिंग है। ट्रेडर्स अकॉर्ड्स बॉर्डर बिना सीमा का जो व्यापार है कॉन्सेप्ट, उसके संदर्भ में आप लोग की जानकारी होनी चाहिए। रैंकिंग क्या है इसके कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। ये जो रैंकिंग सुधार हुआ है उसमें भी डब्ल्यू एच ओ ने प्रशंसा की है भारत की कि बेहतर कार्य किया जा रहा है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के साथ आपका तालमेल बैठ रहा है। अब इसके संदर्भ में बातें की गई। भारत द्वारा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई नीति और बौद्धिक राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अधिकार नीति national intellectual property right policy जो है 2016 को उदार बनाए जाने के विशेष कदमों को भी प्रशंसा की है डब्ल्यूटीओ ने। तो देख सकते हैं भारत में इन सभी मुद्दों पर विरोध हुआ था कि क्यों भारत इन पॉलिसियों को ला रहा है। तो आप समझ सकते हैं भारत का आंतरिक नीति कुछ और हो सकती है, पर बाह्य नीति के रूप में आपको अंतर्राष्ट्रीय नीतियों के साथ चलना होगा। अगर नहीं चलते हैं तो आपका व्यापार घाटा होगा। व्यापार बहुत से देशों का व्यापार घाटा होने के कारण ये यह नीतियाँ भी होती हैं। तो इसके संदर्भ में आप लोग देखिए, न्यूज़ को समझिए और आगे बढ़िए। और भारत का जो भी रैंकिंग सुधार हुआ एफडीआई समझ रहे हैं अपने इस वर्ष इस वर्ष से आपका सर्वोच्च एफडीआई आया है, तो ये कितना आया कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसके संदर्भ में देख सकते हैं इन सब न्यूज़ों को। तो ये व्यापार नीति समीक्षा तंत्र क्या है इसे भी जान लेना चाहिए। ये क्या है ट्रेड पॉलिसी रिव्यू मैकेनिज्म जो है, T T P R M T P R M क्या होता है उसे भी आप लोग जानिए। उरुग्वे राउंड की शुरुआत का परिणाम है जब डब्ल्यू टी ओ का स्थापना हो रहा था उन्नीस सौ पंचानवे में, उसके बाद उरुग्वे राउंड चल रहा था, उसी में यह व्यापार नीति समीक्षा गेट के जो समीक्षा नीति थी उसको पुनरुद्धारित करते हुए इसे लाया गया था। इसके संदर्भ में बातें आपको जाननी चाहिए। यह सदस्य देशों के व्यापार नीतियों प्रथाओं को सामूहिक मूल्यांकन की प्रक्रिया हेतु अवसर देता है कि आपका कौन सा नीति विश्व के समसामयिक नीतियों के साथ मैच नहीं करता, उसे आप सुधारिए। कौन से सुधार आपको करने चाहिए जो सामान रूप से आपका व्यापार बढ़ावा मिले और सभी राष्ट्रों को एक साथ व्यापार करने का अवसर मिल सके, इन नीतियों के लिए यह समीक्षा बैठक की जाती है। तो आप तंत्र का विकास किया गया, इसके संदर्भ में आप लोग न्यूज़ जानिए। मेंस मॉडल प्रश्न क्या है? डब्ल्यूटीओ का हालिया समीक्षा बैठक में भारत व्यापार संबंधी नीतियों की प्रशंसा के बावजूद भारत की चिंताएं क्या हैं? बहुत सी प्रशंसा की गई है, फिर भी भारत की चिंताएं किस रूप से है आपको उसको स्पष्ट करना है। और साथ ही आपको ये मॉडल आंसर आप टेलीग्राम के चैनल पर सेंड कर सकते, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप लोग प्रयास कीजिए। डेली अगर चार से पाँच प्रश्नों का आप आंसर मॉडलिंग करते हैं, आंसर फॉर्मेट बनाते हैं, तो आपके पास एक संग्रह, बहुत सा संग्रह हो जाएगा, आप लोग समझ सकते हैं। अगर औसतन तीन सौ दिन भी कार्य किया जाए तो पाँच दूना डेढ़ हज़ार यानी एक हज़ार पाँच सौ का मेंस क्वेश्चन का एनालिसिस आपको हर हर फॉर्मेट में हो जाएगा। वो पॉलिटी का रहे, हिस्ट्री का रहे, इकोनॉमी का रहे, या आईआर का रहे, या एथिक्स का रहे, या साइंस के, किसी भी रूप से आप देख सकते हैं। तो आपको संग्रह मिल जाएगा, आप बेहतर स्थिति में होइएगा। बस कार्य करने की ज़रूरत है, तो मिलकर कार्य करिए। पीटी मॉडल प्रश्न देखते हैं। डब्ल्यूटीओ व्यापार नीति समीक्षा तंत्र कब विकसित की गई, और भी पीटी फैक्ट यहाँ से निकाले जा सकते हैं। तो आप लोग इसी के साथ आज का न्यूज जो भी था चीज़ें देख समाप्त होता है। हालांकि एक न्यूज़ आप लोग को पहले भी इस पर डिस्कशन किया गया, महंगाई को लेकर सतर्क है लेकिन विकास को तरजीह देगा आरबीआई। आरबीआई के द्वारा ये बार बार बोला जा रहा है। जो समीक्षा बैठक पिछले बार उसके लिए दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर इसका वीडियो बना हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं न्यूज़ को। सभी न्यूज़ को जब तक नहीं देखिएगा तो तभी आज का जो न्यूज़ है उसे कोऑर्डिनेट नहीं कर पाइएगा। इसीलिए सभी न्यूज़ जो भी आप लोग के लिए वीडियो आता है उसे सिरे से बात तरीके से देखिए, सभी एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही। उसके साथ ही हमारा चैनल जो भी है आप लोग का प्रयास कर रहा है उसे मोटिवेट कीजिए, लोगों के साथ जोड़िए, ताकि और भी हम बेहतर तरीके से और भी आगे बढ़ें और आप लोगों के साथ सहयोग करें। तब तक के लिए मैं अमर अरविंद आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद।